यह जो च्वी मैं आपको दिखा रहा हूं यह उस च्वी से मिलती जुलती ही मुझे दिख रही है इसलिए मैंने डाला है इसमें और यह उसका दस प्रतिशत मान सकते हैं सिर्फ दस प्रतिशत आखें उसकी सफेद देखता हैं उतलियां और जदर सफेद बड़े बड़े दाँद बाल भूरे भूरे पीछे के तरफ भागते हुए जैसे हवा के तरफ पीछे की तरफ भाग रहे हवा से यह रहे पे एक अजीब सा तेज था एक गंदा वाला तेज था गंदी उजा जैसी थी लेकिन उसकी भी एनरजी बहुत पावरफुल थी उसके सामने भी बैटना बहुत बड़ी हम्मत की बात थी मैंने जैसे ही उसकी तरफ देखा मैं देखता ही रह जाता था जब जब वहा ही मैंने उसकी तरफ देखा मैं देखता ही रह जाता था इतना अजीब सा उसका औरा था इतना अजीब सा उसका उर्जा मंडल था कि आपने उसकी आँखों में देखा तो आप बस उसकी आँखों में ही देखते रह जाएंगे फिर वो जो बोलती चले जाएगा आप करते चले जाएगे तो जब दस दिन बाद वो जब मेरे सामने दुबारा से प्रकट हुई लगबग साता फिट लंबी खुब मैली थी बस जहरे पर उसके बहुत तेज अजीब साही तेज था दैवी तेज नहीं भोल सकते उसको और जब इस तरफ देखा और मैंने उसकी तरफ देखा तेज करकश आवाज में चिल लाती थी और तेज करकश आवाज में आदी बात तो समझ में ही ना आए इतना तेज है इस आक्रोश में कोई भी व्यक्ति कोई भी सादक लड़ाई करने को आतुर हो सकता था अगर उगर प्रवर्तिका है और शांत प्रवर्तिका है तो वहाँ से डर के भागने में ही अपनी भलाई समझता है लेकिन पुरानी बहुत साधना ही करी हुई है तो उसके अनभव साथ में थे कि डरने का तो कोई अर्त है नहीं आप डरे तो मरे डरना वैसे भी मुझे नहीं लगता है आज तक नहीं लगा कभी नहीं लगा है कोई भी सादना हो कूई भी चीज हो कोई भी इसती पर इसती हो लेकिन जब मैं उसके आँखों की तरफ देख के उसकी बात सुन रहा था तो पीछे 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 मुझे ऐसा लगा कि कहीं मेरे मस्तिषकlage मैं कहीं मेरे अंदर पुछ ऐसी चीज परिवर्तित हो रही है जो मुझे उसकी तरफ आकर शित कर रही है उसमें बांध रही है उसी की ही कोई शक्ती मेरे को पाश में बांध रही थी जो मुझे मजबूर कर देती उसकी तरफ एक टक देखने के लिए और उसकी हर बात मानने क लिए और जैसे ही वो आती थी आज पस अजीब से धेर सारे चमगादर पसु पकसी चिलाना चीखना इतना धिमाग खराब करते थे इतना चिलाते थे कि मुझे कभी कबार तो इतना इरिटिक्शन सी हो जाती थी अंदर से कि मैं इसको देखूं अपनी साधना करूं कि अपने आपको समायों कि मेरा उचाट हो रहा है कि मैं करूं तो करूं क्या एक तरफ ये सामने मिरो को साधना से उठाने के लिए एक तरफ मैं साधना से उठने के लिए उचाट को समाल रहा हूं क्यों कोई अपनी जान जोखिम में डाल के इतनी दूर इस प्रकार से साधना कर रहा ये भी कई बार आता था अरी चुट चाप शांती से जो साधना कर रहे है वो बाहर वो करो क्यूं इतनी अपनी जान यहां जोखिम में डाल रहा है यह सवाता था क्या लाब है क्या हो जाए साधना तुमने करके वैसे भी छोड़नी है पहले भी छोड़ी तो फिर क्यों कर रह जिस जिस प्रकार की साधनाओं में गया हूँ जितनी भी उगर साधना रही है उन्हें सभी साधनाओं के उगरता सिर्फ मेरी इस अगनी की यूगता के कारण ही मुझे प्राप्त हुई है जितनी साधक में अगनी होते है जिस प्रकार का साधक का उड़जा मंडल होता है जिस प्रकार की साधक चुनौती लेने के क्षमता रखता है जिस प्रकार का साधक समर्पन की पराकाश्ठा पार करने के क्षमता रखता है उस प्रकार की साधनाए उस प्रकार के गुरू उस प्रकार की ग्यान उसके आसपस सुता आने को आतुर रहते हैं। दीरे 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 ये मुझे जब भान होने लगा कि मैं शायद इसी की ही कोई शक्ति के माध्यम से इसकी आखों की तरफ देखता चला जा रहा हूं और बंगता चला जा रहा हूं पल-पल। अचानक से मेरे पास जो हमारे गुरुदीव के दिये हुए जो अस्त्र सस्त्र थे उसमें से एक निकाल कि मैं तुरंट जमीन पे ठोका हूं जहां आसन था मेरा उसी के समक्ष मैंने ठोका हूं और सब गयब यह सेकेंड भी नहीं लगा सब गयब हुए हूं यह है गुरू की शक्ति गुरु की ताकत और गुरु की ताकत भी मैं बाद में कहूंगा यह है अपना साधक का गुरु के प्रती समरपन विश्वास है लोग कहते हैं अंदश्रद्धा बहुत गलत चीज़ है मैं साधना क्षेत्र में सर्फ अंदश्रद्धा को ही इंपोर्टेंस देते हु नहीं और आपने जान लिया माल लिया यहां ऐसा होगा उसने बोला हो गए होगा अब दुनिया में सान सारी चीज़ों मत मानो लेकिन जो गुरु अदिश आ गया जो गुरु ने बूला उस पर अगर आपकी अंदश्रद्धा है तो स्वताह चीज़े कार्रे करती हैं यह मे करेंगे मेरी अपने स्वयम के शिश्य बहुत अनभाव करते हैं इस चीज़ को जो उस पूरे तरी के समर्पे थे ऐसे बहते हुई जैसे पानी बहता है नदी में ऐसे ऐसे उनके कारवर होते हैं बिना कुछ दिमांड किये बिना कुछ कहे और उस पे उनको अश्र भाव छूटते हैं कि क्या कर दिया गुरुण है कितना महान गुरुण ना कोई गुरु महान नहीं ये तुम्हारी महानता है जो तुम उस पे अंध श्रद्धा कर पा रहे हो तब उस गुरू की तरफ से चीजें बहती भी तुम्हारे पास आती है जहां तुम पॉलिटिक्स करने लगे जहां तुम दूसरों की बातों में आने लगे जहां तुम्हारे अंदर कुछ विचार आने लगे जब कहां गिरे पड़े पाए जाएंगे कुछ नहीं बता है और फिर सिर्फ गुरू और धर्म और साथना को गाली देने के अलावा कोई कारण ही बचता है इस पर राहू एक बहुत बढ़िया रूल पले करता है रहू जब कुटली में ब्रहस्पति के साथ होता है या प्रभाव में होता है वो गुरू से दोह कराता है यानि कि जो गुरू बता रहा है उससे हट के एक अपना अरग मारग बनाने के चेश्टा करता है और वो ब्रह्म में भी डालता है वो क्या करता है सादक कभी कुछ सोचेगा कभी कुछ सोचेगा कभी कुछ करेगा कभी कुछ करेगा नशे में पड़ा रहेगा वो जवान गंदी रहेगी इस परकार के जीजों में भी राहू का बहुत बला योगदान है वो भटकाता है वो रोज भटका देगा राहू को ही वो अपना गुरू मानना सुईकार कर देता है राहू का क्या कार रहे है? वो अपने कारे में सफल हो जाता है भटका देता है पिन चार पांचे दस साल बाद फिर जब साधक को होश आता है तब हात मलने के लावा कुछ बचता ही नहीं कि समय बर्बाद कर दिया दस साल कुछ नहीं मिला फिर वो यही कहता है कि अब तो जो मैंने जान लिया पिताबों से पढ़ लिया जैसा मैं हूँ वैसा ही ठीक हूँ ठीक है तो फिर उसके अलावा कोई चारा बचता ही नहीं है तो यह करना ही पड़ाएगा जिदनी भी वहाँ पर हरकते हो रहे जिदनी भी वहाँ पर उगर शक्तिया तांड़ों मचा रहे थी उचल कूद कर रहे थी आग लगा रहे थी बगबू भेला रहे जिसा वशांत और मुझे यह देख को कोई आश्चर भी नहीं हुआ क्योंकि मैं यह करना ही नहीं चाहता था किन्तु सुधा मेरा हाद गया वो आस्ते उठा और वो जैसे ही जम्में पर गिरा वैसे सब्शान्त हो गया कोई दरश्य नहीं सबसांती हो गई और उसके बाद मैंने अपने जाब को कंटीनियू रखा ऐसे ही एक तालिस दिन की जो साधा थी इस एक तालिस दिन में परती दिन आसंग की अनभव होते थे आसंग की अनभव कोई एक छोटा मुटा अनभव के लेक साधक तरस्ता रहता है गुरू और इस्ट करपा से आसंग की अनभव परती दिन होते थे बार बार हर्दे से सिर्फ धन्यवाद आता था गुरु को धन्यवाद इश्ट को धन्यवाद और शब्द में भी नहीं आता सिर्फ भाव बहते थे और जितना जितना बहता जाता था उतना उतना मेरी साधना प्रभल होते चली जाते थे चोटे चोटे वहाँ पर कच्छे कलुए आने शुरू हो गए खेलते गंजे गंजे से चोटे चोटे से काले काले से भागते मेरे पास आते हैं फिर भाग जाते हैं फिर मेरे पास आते हैं कि लाउं बिठाई लाउं बिठाई लाउं बिठाई लाउं अब इतना छोटा शक्त का पुंज और इतने छोटी शक्त इतने छोटा प्रीत बार-बार इस तरीकी जब परिशान करें अब बड़े को तो आप डाट भी दो गाली गलोज भी कर दो लेकिन छोटे से को क्या करोगे उनकी अठखेलिया ही चलती रहती उन्हें जात्री भर कभी वो पीड का जार उखा अब जूब भी मैं अपने जाब को करता रहता था अब मैं रुकता नहीं था बलकुल बलकुल जब तीसरा दिन था तीसरी दिन जब वो श्त्री आई जो परन पिसाच नहीं थी जो शुरुआत से ही आना शुरू हो गई थी उसने अब सामने के जगे मेरे पीछे से आना शुरू करा और पीछे से इतनी लंबी जीब भूर लगा तो यदि आपको ये वीडियो जानकारी प्रद रोमांचक लगी हो तो ग्यान वर्धन के लिए सभी सादकों के साथ साजा करें सब्सक्राइब करें लाइक करें झाल